मैं उत्राखंड के टूर पे हूँ और अभी तक मैंने कई वीडियो अपने इस टूर के अपलोड कर रखे हैं पिछले वीडियो में आपने देखा होगा कि मैं रशिकेश से निकला था और आ रहा था बदरीनाथ ये है चनल रेइन ए और मैं हूँ रैना अनिल रैना तो मैं आपसे पता रहा था कि मैं निकला था रशिकेश से बदरीनाथ के लिए उस वीडियो में पूरे रस्ते की लंबाई करीबं 300 किलो मिटर की है रस्ते में आसपास का वियू तो बहुत अच्छा है पर डिस्टंस ज्यादा होने के कारण और इसी सीट पे लगातार गंटों बैठने के कारण थकावर तो होई जाती है रस्ते में तो कई खास का जगह हैं विजिट करने के लिए जैसे ये अलखनंदा के धारा के बीचो बीच दारी देवी जिससे माना जाता है पूरे उत्राखंड की संगरकशक देवी पर तो भी इसी देवी के कारण कहा जाता है कि 2013 में केदारनाथ में जल पर लए आया था कहानी ये है कि ये मंदिर 200 साल से भी ज्यादा पुराना है इस एरिया में एक हाइडल प्रोजेक्ट बन रहा था जिस कारण से मंदिर का पानी में डूबने का खत्रा था तो 16 जून 2013 की सुबह को यहां की मूर्थी को अपनी जगह से हटा दिया गया एक उंची जगह पर प्रतिस्टित करने के लिए पर उसी शाम आ गई जल प्रलाई इदारनात में तो बहुत से लोगों का मानना यह है कि इस देवी को यह सब करना पसंद नहीं आया और उसने दिखाया अपना प्रवकोप वहां पे अब इस सब के पीछे सचाई क्या है वो तो देवी ही जानी वैसे यह एक लोकल डियेटी है और इसे काली के साथ भी जोड़ा जाता है और भी जगहें हैं जैसे यह करनप्रया का अलकननदा और पिंडर का संगमस्तल या जोशिमट का यह पुरातन नरसिंग मंदर और बहुत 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 और भी जगहें जब आप खुद यहां आके एक्सफ्लोर करेंगे यहां की जगहों को तो समझ पाएंगे कि उतराखन ने क्या-क्या छुपा रखा है अपनी गोध में क्योंकि हमारा टार्गेट स्टेशन था बदरीनाथ तो हम निकलते चले गए सीधे ही बदरीनाथ के अपने होटल तक पहुंचने के लिए अब दिन बicion के सफर के बाद हम फाइनली पहुँची गए हैं अपने होटल अमृततारा द आवट पे जैसा मैंने पिछले वीडियो में दिखाया था फाइनली हम पहुंची गए बदरीनाथ और ये है हमारा होटल अमरित तारा दावत उस और जगमगा रहे हैं बदरीनाथ टाउन के गरों की लाइट्स ये रही यहां की बिल्डिंग्स जो अभी रात में दिखेंगी नहीं क्लियरली आपको तो हम चलते हैं होटल में ही वह उपर दूसरी मंदल पर हमने बुक किया हुआ है यहां का सुईट चलिए सैर कराते हैं आपको वहां की यह यहां पर आईना लगा है यह बैड़ है टॉइलेट है यह सब है इस तरी करने के लिए यह यहां से फिर दूसरा कमरा यहां पर यह बैड़ है और आपोजिट साइड पर यहां पर टॉइलेट है यहां पर बूई है सोफा है टेबुल है लैपटॉप है डाइनिंग टेबुल है टीवी वी भी है पार भी था और यह आई समझ आपको यह सब है यहां पर तो मैं फ्रेश हो के खाको के सो जाता हूं और आप से मिलता हूं सुबह सुबह हो चुकी है और बहुत तूंध है बाहर पर मुझे जाना है आज बदरी नादाम पर तो मिलता हूं मैं आप से वहीं पर अपने अगले वीडियो में तब तक चुले नमशकार सत्ष्रियाकाल